Hey guys, welcome back to another game play video. हम दोबारा से खेलने वाले हैं MPL पर pool rummy. And guys ये गेम प्ले भी हमेशा की तरह काफ़ी इंटेंस और ख़तरनाक गेम प्ले होने वाला है, क्योंकि यहाँ पे हम ओनली 7 राउंड में ऑल प्लेयर को एलिमिनेट करके इजी विनर बनने वाले हैं। So game play must end तक वॉच करना, हो सके तो एक लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कर देना। ओके सो गाइस बात करते हैं इस गेम प्ले की। तुम्हारे पास देख सकते हो फर्स्ट राउंड में कितने ओपी कार्ड हैं, लेकिन दिक्कत ये है यहाँ पे कि हमारे पास जो है जोकर एक भी नहीं है। वैसे यहाँ पे हमारे पास सेकंड लाइफ रेंज हो जाए ना गलती से तो हम रिस्क ले सकते हैं, क्योंकि हमारे पास उसके बाद ऑप्शन रहेंगे, किंग आ सकता है, क्वीन आ सकता है, लेकिन बंदा तो 10 डिस्कार्ड करता है। सो हम चुपचाप ड्रॉ भी कर देते हैं, रिस्क लेने का चांस बनता है नहीं, क्योंकि देख सकते हो हमारे 67 पॉइंट हैं और बंदे ने डिक्लेयर किया तो भाई शुरू में हमारे अगर इतने पॉइंट लग जाएंगे तो क्या ही बेनिफिट मिलेगा। सो गाइज हम करते हैं इसी के साथ पेट स्किप, देखते हैं गाइज इन तीनों बंदों में से कौन बंदा डिक्लेयर कर पाता है। ओके सो फाइनली गाइज यहाँ पे जो है राइट प्लेयर डिक्लेयर कर देता है। एंड गाइज जो डीलर होता है ना, इस बंदे के साथ कुछ गलत ही सीन हो जाता है, क्योंकि ये बंदा प्योर सीक्वेंस नहीं कर पाता और डायरेक्ट 80 पॉइंट से लॉस होता है। एंड गाइज जो सेकंड लेफ्ट प्लेयर है ये बंदा तो ओनली 34 पॉइंट से लॉस होता है। वैसे ये बंदा भी 20 प्लस से तो लॉस हुआ ही है, I mean 20 plus point से तो चलो बढ़िया गाइज हमारे लिए तो। Okay so again guys card distribute हो चुके हैं। इस बार गाइज हमारे पास कार्ड तो काफ़ी अच्छे हैं, लेकिन यहाँ पे दिक्कत यह है कि हमारा जो जोकर एक प्योर सीक्वेंस में अरेंज हो चुका है। और देखो first and second life range होने के बावजूद भी हमारे पॉइंट 54 हैं, बट कोई नहीं, हम प्ले करेंगे। ओके 10 गाइज हमारे पास आ चुका है। सो इसी के साथ हमारा सेट तो रेंज हो चुका है। सो हम डिस्कार्ड कर देते हैं जे को। वैसे बंदा पिक भी कर सकता है क्योंकि सेट रेंज होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है तो क्या ही करें। और इनवैलिड कार्ड भी था। वैसे मैंने जे के अकॉर्डिंग ये भी सोचा हूँ, अगर बंदा क्लब में जे डिस्कार्ड करेगा ना तो हम एस का सेट रेंज कर लेंगे एंड उसके बाद हमको जो ओनली 2 वैलिड कार्ड चाहिए होंगे डिक्लेयर करने के लिए। लेकिन बंदे ने डायमंड में एस डिस्कार्ड किया और ये बंदा ड्रॉ कर देता है। सो हम पिक कर लेते हैं क्योंकि हमारा सेट रेंज हो जाएगा इसे इसका। एंड अब हम कार्ड डिस्कार्ड कर देते हैं, हर्ट 9 को डिस्कार्ड कर देते हैं। वैसे मैं मान रहा हूँ कि हमारे पास लिए इनवैलिड है, लेकिन बंदा पिक ना कर ले। चलो बढ़िया, बंदे ने पिक नहीं किया। ओके वाओ गाइस, बंदे ने 9 के अकॉर्डिंग क्लब 9 डिस्कार्ड कर दिया। सो अब हम डिस्कार्ड कर देते हैं क्लब में 3। वैसे हमको सिंगल कार्ड चाहिए, 2 भी डिस्कार्ड कर सकते, कोई बड़ा इशू नहीं है। मतलब दे रहे हो गाइस हमारे पास कहाँ पे only first and second life range हुई थी और कहाँ पे अब देखो हमारे पास कार्ड, मतलब कितने ओपी कार्ड हैं। अब देखो हमको ओनली सिंगल कार्ड चाहिए डिक्लेयर करने के लिए, 2 के रिलेटेड या फिर किंग के रिलेटेड कोई भी कार्ड आ जाए। और यहाँ पे तो डायमंड में 2 आया है, सो रख लेते हैं guys. And club king discard कर देते हैं, मैं सोच रहा हूँ।
क्योंकि अगर हमारे पास हर्ट में 4 आ गया या फिर कोई भी 2 के लेटर कार्ड आ गया तो हम जो है डिक्लेयर तो वैसे भी कर ही सकते हैं। ओके 8 डिस्कार्ड किया बंदे ने, 8 पिक नहीं करेंगे, क्लोडा से ही कार्ड पिक करते हैं। वाओ गाइज, और फाइनली हमारे पास जो है जोकर आ जाता है। सो 2 के साथ करते हैं डिक्लेयर, इसी के साथ फिनिश। एंड गाइज ये जो बंदा इजी एलिमिनेट हो जाता है। वैसे इस बंदे ने I think bluff he try किया था। देखो गाइज इस बंदे के पास सिंगल जोकर भी नहीं था, फिर भी बंदा प्ले कर रहा था, क्योंकि इसको पता था कि मैं अब जो है बैट को सर्वाइव नहीं कर सकता। और हमारे पास देखो गाइज कितने ओपी कार्ड आए थे। मतलब बंदा जब फ्रस्ट्रेट हो जाता है, जब ऐसा होता है ना, मैं भी हो जाता हूँ, कोई बड़ा इशू नहीं है, क्योंकि देखो जब बंदे के फर्स्ट टाइम 80 पॉइंट लग जाते हैं ना, तो जो है ना बाद में बैट सर्वाइव करना नामुमकिन हो जाता है। तो उस स्टेज पे बंदा जो है ना, जो कितने भी इनवैलिड कार्ड हों फिर भी बंदा प्ले करने लग जाता है। मेरे साथ काफ़ी बार हुआ है, मैं भी प्ले किया हूँ, चलो कोई नहीं छोड़ो। So again guys card distribute हो चुके हैं। एंड गाइस हमारे पास देख सकते हो फर्स्ट राउंड में कितने ओपी कार्ड हैं। डिक्लेयर करने के लिए हमको चाहिए ओनली सिंगल कार्ड। एस मैंने इस वजह से डिस्कार्ड किया, अगर बंदा एस के अकॉर्डिंग डायमंड में एस या फिर डायमंड में जे डिस्कार्ड कर देगा तो हम जो है डायरेक्ट डिक्लेयर कर सकते हैं। देखते हैं गाइस बंदा हमको फॉलो करता है या फिर नहीं। ओके गाइस ये बंदा तो 5 डिस्कार्ड कर रहा है, कोई नहीं, क्लोडा से कार्ड पिक करते हैं, थोड़ा सा टाइम लेंगे, क्या पता जोकर ही आ जाए। लेकिन यहाँ पे 9 आ चुका है। सो अब दिक्कत यहाँ पे ये है कि बंदा 9 पे 7 डिस्कार्ड करूँगा तो बंदा 7 ना पिक कर ले, डाउट तो मुझे है। चलो डिस्कार्ड कर देते हैं, अब हो सकता है बंदा पिक कर सकता है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता। चलो बढ़िया गाइज, ओके। लेकिन फाइनली गाइज ये जो बंदा एस डिस्कार्ड कर देता है, सो हम 7 का सेट या फिर 9 की सीक्वेंस नहीं करके 9 के साथ डिक्लेयर कर देते हैं। एंड गाइज ये बंदा देखो हाईएस्ट पॉइंट से लॉस हो चुका है, देख रहे हो इस बंदे के डायरेक्ट 54 पॉइंट लग चुके हैं। और इस बंदे को कार्ड तो काफ़ी चाहिए थे, यानी कि इस बंदे के पास फर्स्ट एंड सेकंड लाइफ ही नहीं हुई थी। चलो बढ़िया गाइज हमारे लिए। अब ओनली सिंगल प्लेयर बचा, जो हमारे राइट में बंदा बैठा है ना, इस बंदे के 40 पॉइंट है और हमारे 20 पॉइंट है, यानी कि हमने इस बंदे का पॉइंट इंक्रीज करवाने कैसे भी करके, क्योंकि ये बंदा हमको फ्यूचर में टक्कर दे सकता है। 74 और 94 पॉइंट वाले बंदे तो I think eliminate हो जाएगा। 94 पॉइंट वाला बंदा इस बार 74 पॉइंट वाले बंदे को तो एलिमिनेट करना ईजी है, क्योंकि इस बंदे के पास ओनली सिंगल टाइम ड्रॉ करने का ऑप्शन, लेकिन 40 पॉइंट वाले बंदे के पास अभी भी 3 टाइम ड्रॉ करने का ऑप्शन है। लेकिन भाई ये बंदा भी इस बार प्ले कर रहा है, कोई नहीं, हम ड्रॉ कर देंगे, रिस्क क्यों ही लें। देखो गाइस जे डिस्कार्ड किया बंदे ने, अगर सिंगल जोकर होता ना तो हमारा सेट रेंज हो जाता, तो शायद हम 20 से तो डाउन पॉइंट कर ही लेते। चलो कोई नहीं, हम करते हैं इसी के साथ अगेन बैट स्किप। देखते हैं गाइस इस बार कौन बंदा डिक्लेयर कर पाता है। ओके सो फाइनली गाइस यहाँ पे जो है राइट प्लेयर डिक्लेयर कर देता है, जिसका डर था वही होता है, जैसा हमने सोचा था वैसा ही होता है। और गाइस यहाँ पे जो 94 पॉइंट वाला बंदा, वो तो बंदा ईजी एलिमिनेट हो जाता है, लेकिन जो 71 पॉइंट वाला बंदा होता है ना, ये बंदा ओनली 12 पॉइंट से लॉस होता है। चलो कोई नहीं, इस बंदे को एलिमिनेट तो होना ही है। Okay so again guys card received हो चुके हैं। इस बार तो गाइस हमारे पास 2 का सेट रेंज हो जाएगा। मतलब कार्ड तो काफ़ी अच्छे हैं देखा जाए तो। मेरा मन तो कर रहा था कि मैं रिस्क ले लूँ, लेकिन यहाँ पे मैं ड्रॉ भी कर देता हूँ, क्योंकि अब हो सकता है कि डीलर के पास अच्छे कार्ड हों। देखो भाई अच्छे कार्ड थे, वाह गाइस, मतलब वैलिड कार्ड थे, लेकिन जे इस बंदे को ने सीक्वेंस में अरेंज कर रखा था, यानी कि हमारे पास जे नहीं आ सकता था। Okay so again guys card received हो चुके हैं एंड इस बार प्ले करें या फिर ड्रॉप। मतलब कुछ कार्ड ही ऐसे हैं, स्मॉल भी कार्ड हैं, क्लब 8 होना चाहिए, डायमंड किंग आ सकता है। सो मैं रिस्क लेने अब लग जाता हूँ, अब जो भी होगा देखा जाएगा। सो हम 4 पिक कर लेते हैं एंड एस को डिस्कार्ड कर देते हैं, लेकिन बंदा इसको पिक कर लेता है। ओके 3 डिस्कार्ड कर रहा है। और यहाँ पे गाइस ये बढ़िया चीज़ हो चुकी है, क्योंकि देखो जो डीलर है ना, ये बंदा ड्रॉ कर देता है। सो अब हमें ना थोड़ी सी इतनी दिक्कत नहीं होगी, यानी कि हम प्योर सीक्वेंस रेंज ईजी कर सकते हैं, क्योंकि अब 1v1 है ना। सो 1v1 में प्योर सीक्वेंस रेंज होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। ओके 7 डिस्कार्ड कर रहा है बंदा, कोई नहीं, क्लोडा से कार्ड पिक करते हैं हम भी। ओके यहाँ पे डायमंड में 4 आ चुका है, सो हम डिस्कार्ड कर देते हैं 9 या फिर 3। चलो 9 ही डिस्कार्ड कर देते हैं। वैसे अगर बंदे के पास 8 हुआ ना तो जरूर डिस्कार्ड करेगा, और इसी के साथ हम जो है प्योर सीक्वेंस रेंज कर लेंगे ईजी। लेकिन यहाँ पे बंदा तो किंग डिस्कार्ड कर रहा है, कोई नहीं, क्लोडा से कार्ड पिक करते हैं। अब हमको सिंगल कार्ड चाहिए डिक्लेयर करने के लिए, ज़्यादा हम इस बैट को सर्वाइव कर पाएंगे और नहीं तो एलिमिनेट हो जाएंगे। ओके भाई यहाँ पे तो 2 आ चुका है, सो हम 3 डिस्कार्ड करें, नहीं 7 ही डिस्कार्ड कर देते हैं। अब गाइज यहाँ पे ना दिक्कत ये हो चुकी थी कि हमारे पास कार्ड ही नहीं आ रहा था, तो क्या ही कर सकते हैं। सो मैं इस वजह से अपना सीक्वेंस ब्रेक कर देता हूँ, लेकिन बंदा भी ये देखो काफ़ी खतरनाक प्ले कर रहा है। ओके 8 आ चुका है, सो मैं 9 डिस्कार्ड कर देता हूँ, क्योंकि मुझे कैसे भी करके ना प्योर सीक्वेंस नहीं करनी थी। अब हो सकता है काफ़ी बंदे यहाँ पे 2 डिस्कार्ड करते या फिर कुछ भी कार्ड डिस्कार्ड करते, लेकिन मुझे ना अब देखो सिचुएशन ही कुछ इस टाइप की हो चुकी है कि हमको ना अपना सीक्वेंस ब्रेक करनी ही पड़ी। लेकिन बंदा देखो जे डिस्कार्ड करता है और हम इसको हर्ट 9 डिस्कार्ड करते हैं। ओके हर्ट किंग डिस्कार्ड कर रहा है, कोई नहीं, क्लोडा से कार्ड पिक करते हैं अगेन। मतलब काफ़ी शातिर है बंदा। ओके 9 आ चुका है। अब गाइस बहुत दिक्कत हो चुकी है, मतलब देखो अब यहाँ पे दिक्कत ये हो चुकी थी कि मुझे जोकर डिस्कार्ड करना पड़ रहा था। यहाँ पे मैं मान रहा हूँ कि मैंने जोकर डिस्कार्ड किया, लेकिन देखो फाइनली गाइस बंदा देखो आखिरकार जो है ना गलती कर देता है। मैंने इस वजह से जोकर डिस्कार्ड किया था, बंदे के ना गलती करने के चांसेस बहुत ज़्यादा थे, क्योंकि मैंने काफ़ी बार नोटिस किया अगर हम जोकर डिस्कार्ड करेंगे ना तो बंदा कुछ ज़्यादा ही दिमाग लगाएगा। ओके एंड गाइस देखो हमने फाइनली डिक्लेयर भी कर दिया 3 के साथ। मतलब देख रहे हो, वैसे इस बंदे कार्ड देखना, इसको भी डिक्लेयर करने के लिए सिंगल कार्ड चाहिए था। अगर हम हर्ट में 3 डिस्कार्ड कर देते ना तो भाई हमारे लगा देता ये बंदा पॉइंट। मतलब एक टर्न गलती से पहले डिक्लेयर कर देता ना ये बंदा तो भाई हमारे साथ गलत सीन हो जाता। चलो कोई नहीं, छोड़ो, अब हम इस बैटल को सर्वाइव कर चुके हैं। So again guys card received हो चुके हैं। इस बार गाइस हमारे पास काफ़ी अच्छे कार्ड हैं, मतलब ओनली 2 वैलिड कार्ड चाहिए डिक्लेयर करने के लिए। लेकिन यहाँ पे तो गाइस 80 पॉइंट वाला बंदा ऊपर से कार्ड पिक कर लेता है, बट हम भी प्ले करेंगे, जो भी होगा देखा जाएगा। वैसे यहाँ पे दिक्कत यह है कि किंग नहीं आ सकता, बट कोई नहीं, हम प्ले करेंगे। ओके 6 आ चुका है, समय इस डिस्कार्ड कर देते हैं, लेकिन बंदा पिक कर लेता है। अब डबल था, यानी कि सेट रेंज होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं एस के। चलो कोई नहीं, लेकिन हमारे भी 36 पॉइंट हैं। बंदे ने डिक्लेयर किया तो कुछ बेनिफिट नहीं मिलेगा हमको। ओके 9 डिस्कार्ड किया, 9 पिक नहीं करेंगे, क्लोडा से कार्ड पिक करते हैं। ओके डायमंड 10 आ चुका है, सो मैं अगेन एसी डिस्कार्ड कर देता हूँ। अब यहाँ पे गाइज ना एक कमाल की चीज़ होने वाली है, जो 80 पॉइंट वाला बंदा होता है ना, इस बंदे का जो नेटवर्क ही चला जाता है या फिर ये बंदा इस गेम प्ले से एग्जिट हो जाता है, पता नहीं क्या दिक्कत होती है। लेकिन गाइज हमारे लिए तो बहुत एडवांटेज वाली चीज़ थी, क्योंकि इस बंदे का ना मिडल ड्रॉप हो जाता है, क्योंकि पता नहीं क्या मैं बोलूँगा कि इस बंदे का नेटवर्क नहीं था, कुछ भी XYZ लगा लो हो सकता है, लेकिन हमारे लिए बहुत अच्छा था। मतलब बोल सकते हो कि हमारी जो है ना किस्मत ही पलट जाती है। अब तो ये बंदा प्ले कर रहा है मैं मान रहा हूँ, लेकिन देखना इस बंदे का नेटवर्क चला जाएगा। देखो गाइस बंदे ने कार्ड पिक किया लेकिन एस डिस्कार्ड कर रहा है, कोई नहीं, क्लोडे से कार्ड पिक करते हैं हम भी। गाइस इस बंदे का नेटवर्क जाने वाला है, बस देखते जाओ। ओके यहाँ पे हमारे पास 6 आ चुका है, सो हम क्वीन भी डिस्कार्ड कर देते हैं अब। लेकिन बंदे ने ना एस के साथ या तो सेट अरेंज किया था या फिर सीक्वेंस। ओके गाइस ये बंदा भी भाई साहब अपने से कार्ड पिक कर लेता है। अब देखो ये बंदा कार्ड तो पिक कर रहा है, लेकिन इस बंदे के ना अब ये डिस्कार्ड भी नहीं कर रहा। देखो क्या ही बोलूँ गाइस, मतलब कितना टाइम लगा रहा है ना। एंड गाइस आपको मैं एक छोटा सा अपडेट देना चाहूँगा। अब देखो गाइस MPL पर आपको पता ही होगा न्यू अपडेट आ चुका है 6 प्लेयर। आपको पता होगा गाइस कि अब जो है 6 प्लेयर की टेबल हम प्ले कर सकते हैं, ना कि 5। तो अब गाइस मैं क्या ही बोलूँ, क्योंकि हमारे पास देखो अब हम वीडियो जो अपलोड तो कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे दिक्कत यह है कि हमारे पास जो पहले वाली वीडियो है ना 5 प्लेयर वाली, तो हम अब वही अपलोड कर सकते हैं, क्योंकि हम जो है ना न्यू गेम प्ले भी नहीं प्ले कर रहे। सो माइंड मत करना प्लीज़। एंड कोई नहीं, हम वो भी अब वीडियो अपलोड करेंगे, लेकिन ये वाली वीडियो पहले ख़त्म हो लेने देते हैं, फिर वो वाली भी आपको वीडियो देखने को मिलेंगी, टेंशन मत लो। ओके, सो आप ऐसे ही प्यार और सपोर्ट बनाए रखना। एंड गाइस देखो इस बंदे का अगेन टाइम आउट हो जाता है और इस बंदे का ऑटोमेटिक मिडल ड्रॉप हो जाता है। मतलब हमारे लिए बहुत बेस्ट एडवांटेज था, क्योंकि ये बंदे का नेटवर्क या चला जाता है या क्या बोल सकते हैं, लेकिन हमारे लिए गाइस बहुत अच्छा था। ओके गाइस ये बंदा तो हो जाएगा एलिमिनेट, एस आया इसके रिलेटेड, कोई नहीं गाइस हम क्लोड जैसे कार्ड पिक कर लेते हैं। ओके यहाँ पे गाइस हमारे पास देख तो डायमंड 5 आ चुका है, हम डिस्कार्ड कर देते हैं हर्ट में 6, क्योंकि हमको चाहिए हर्ट में 5। और ऐसा ही होता है गाइस ये बंदा जो हमको फॉलो करके 6 6 के रिलेटेड हमको जो है ना हर्ट में 5 डिस्कार्ड कर देता है। और गाइस इसी के साथ हम जो है प्योर सिक्वेंस नहीं करके 4 5 और 6 के साथ कर देते हैं डायरेक्ट डिक्लेयर, वो भी क्लब 10 के साथ। एंड गाइस हम इस बैट को इजी विनर हो चुके हैं। सो अगर गाइस आपको गेम प्ले अच्छा लगा तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कर देना। मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में। Okay bye. वैसे गाइस यहाँ पे 80 पॉइंट वाला बंदा शायद इस बंदे का नेटवर्क नहीं जाता तो क्या पता हम इस बैट को सर्वाइव कर पाते या फिर नहीं, क्योंकि देखो इस बंदे के कार्ड। चलो कोई नहीं, मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में।